हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बर्फ़ी की रेसिपी। ये बर्फ़ी बहुत ही सॉफ्ट और एकदम दानेदार बनके तैयार हुई है। इस बर्फ़ी को हमने एक ग्लास दूध में बिना चीनी का इस्तेमाल किए हुए बनाया है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पे लिया है मैंने मिश्री, ये धागे वाली मिश्री है। इस मिश्री को अब हम छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे, जिससे कि इसके अंदर का जो धागा होता है वो निकल जाएगा। हम इसका पाउडर बनाएंगे। तो पहले हम मिश्री में से इस तरह से ये जो धागे हैं इसे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए मिश्री का धागा हमने निकाल लिया है। इसी तरह से सारे मिश्री में से तोड़ तोड़ के धागा निकाल लेंगे। तो यहाँ पे सारे मिश्री को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। अब हम इसे मिक्सी के जार में डाल देते हैं और इसे पीस के इसका एकदम फाइन पाउडर बना के तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे पाउडर बन गया है, एकदम फाइन बनाया है। कप से नापने में ये आधा कप है। तो यहाँ पे आधा कप मिश्री को हमने पाउडर बना लिया है। अब हम यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक गिलास दूध। ये दूध फुल क्रीम दूध है। अब हम इसे गर्म होने देंगे। जब दूध अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम डालेंगे मिश्री का पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मिश्री के पाउडर को डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि पाउडर दूध में घुल जाए। घुलने के बाद हम इसे इसी तरह से दो मिनट तक और चला लेंगे और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे milk powder. यहाँ पे ek cup milk powder लिया है और milk powder को लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स करेंगे और लगातार चलाते हुए मिक्स करेंगे ताकि milk powder की गुठलियाँ ना पड़े। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और लो फ्लेम पर ही हम इसे मिक्स करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिया है, गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं है। अगर थोड़ी बहुत छोटी-छोटी गुठलियाँ हैं भी तो वो मिक्स करते समय घुल जाएगी। और ये देखिए जैसे जैसे हम इसे भूनते रहेंगे, मिक्स करते हुए चलाते रहेंगे, जैसे जैसे ये पकता जाएगा गाढ़ा होने लगेगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कितना गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे घी। बहुत ज़्यादा घी का इस्तेमाल नहीं करना है। इस रेसिपी को बनाने के लिए हम सिर्फ एक टेबलस्पून घी का इस्तेमाल करेंगे।
और इसे मिक्स करेंगे जिससे कि ये सॉफ्ट होगा। तो यहाँ पे पहले हमने इसे हल्का सा गाढ़ा होने दिया है, उसके बाद घी डाला है। घी में जैसे जैसे ये मिक्स होता जाएगा ये हल्का होने लगेगा और milk powder की वजह से ये देखिए थोड़े थोड़े इसमें दाने बनने शुरू हो रहे हैं। तो जैसे जैसे ये गाढ़ा होता जाएगा इसमें दाने बन जाएंगे और इसे हम तब तक चलाते हुए पकाएंगे जब तक ये एकदम गाढ़ा ना हो जाए। तो ये देखिए गाढ़ा होने लग रहा है, हमने इसमें घी डाला है जिसकी वजह से ये चिकना हो रहा है और सॉफ्ट हो रहा है। तो बस अभी भी ये चिपचिपा है तो इसे लगातार चलाते रहेंगे, इस स्टेज पर बिल्कुल भी नहीं रुकेंगे, नहीं तो ये नीचे से जलने लग जाएंगे। तो यहाँ पे लगातार चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखना है। लो फ्लेम पर हम इसे तब तक भुनेंगे जब तक ये बिल्कुल ड्राई ना हो जाए। अभी ये देखिए डो जैसा बन गया है, लेकिन अभी ये चिपचिपा है, तो थोड़ा सा हम इसे और भुनेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए कितना भुरभुरा टेक्सचर हो गया है। तो बस इस समय गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और जिस भी प्लेट या ट्रे में हम इसे जमाएंगे उसमें ऐसे बटर पेपर लगा देंगे और बटर पेपर पे तेल या घी इस तरह से ग्रीस कर देंगे और सारा मिक्स बर्तन में डाल के इसे अच्छे से स्पैचुला या फिर चम्मच की मदद से ऐसे दबा देंगे। पूरे को अच्छे से दबाना है ताकि ये पूरे में अच्छे से सेट हो जाए और जब ये ठंडा होगा तो ये जम जाए। तो बस अब हम इसे ठंडा होने देते हैं। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसे ठंडा होने में। आधे घंटे के बाद ये देखिए अब ये अच्छे से ठंडा हो गया है और एकदम अच्छे से जम चुका है, सेट हो चुका है। तो बस अब हम इसे निकाल लेते हैं। बटर पेपर की मदद से ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। तो इसे ट्रे में से निकाल लेते हैं और इसके बाद हम इसे कट करेंगे। तो बस अब हम इसे कट करते हैं। बहुत ही बढ़िया बर्फी बनके तैयार हुई है फ्रेंड्स। कोई इसे ये नहीं कह सकता है कि हमने इसे सिर्फ एक ग्लास दूध से बनाया है। एकदम सॉफ्ट दानेदार बर्फी बनके तैयार हुई है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। आप भी इसे अपने घर पे बनाइएगा। और अब मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ। एकदम दानेदार टेक्सचर है इसका। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।